नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। एक खबर लेकर आए हैं जिसे सुनकर आपके पैरों तले निकल जाएगी जमीन, यानी आप रह जाएंगे भौचक्के। वो खबर क्या बताना चाहेंगे आपको कि 15 साल की बच्ची ने एक बच्ची को जन्म दिया YouTube को देखकर। YouTube के माध्यम से उसने अपनी ही खुद की डिलीवरी की, उसके बाद बच्चे की जान ले ली। पूरी खबर क्या है ये बताना चाहेंगे। आज के दौर में आखिर हो क्या रहा है, समाज को हम किस ओर लेकर जा रहे हैं, क्यों नहीं हम अपनी बच्चियों पर नजर रख रहे, उनके यानी कि फिजिक पे अगर कोई बदलाव आता तो ये माता पिता का कर्तव्य है ध्यान देना। पूरी खबर क्या है ये भी बताना चाहेंगे। पूरी खबर ये है कि एक बच्ची जिसकी उम्र महज 15 साल है और 9वीं क्लास की कक्षा है, नागपुर की रहने वाली है, यानी कि एक व्यक्ति इंस्टाग्राम पर जिससे उसकी मुलाकात होती है, वो व्यक्ति उसे एक अपने दोस्त के घर में बुलाकर उसे नशीली कोई दवाई पिलाकर उसे बेहोश कर कर उसके साथ दुष्कर्म करता है, जिसके चलते बच्ची यानी कि प्रेग्नेंट हो जाती है और उसके बाद बच्ची इस चीज़, पूरी चीज़ों को बचाने के लिए, यानी जो 15 साल की बच्ची और 9वीं क्लास की छात्रा है, यानी इंस्टाग्राम में जिस व्यक्ति के साथ उसका यानी कि मेल मिलाप होता है, उस पर इंट्रोडक्शन होती है, उसके बाद इस कदर वो व्यक्ति इसे यानी कि वो बहलाता फुसलाता है, अपने ही दोस्त के घर में जाकर इसके साथ एक नशीला पदार्थ पिलाकर इसे यानी ये नशे की कोई चीज़ पिलाकर इसे बेहोश करता है, उसके साथ दुष्कर्म करता है। अब बताना चाहेंगे कि जो बच्ची है वो क्या करती, प्रेग्नेंट हो जाती है, उसके बाद YouTube के चैनल के माध्यम से वो देखती है कि किस तरह से बच्चे की खुद डिलीवरी की जाती है और उसके चलते डिलीवरी करती है और डिलीवरी के बाद एक फीमेल बेबी को जन्म देती है और उसके बाद बचने के लिए कि पड़ोसियों तक इसकी चीखो पुकार ना या पड़ोसियों को ना पता हो, जब वो घर में अकेली होती है और उसी के चलते वो बच्ची को बेल्ट से यानी गला घोंट कर मार देती है। उसके संदर्भ में पुलिस ने फिलहाल एक मामला दर्ज किया और पुलिस ने जो कि रेप का जो मामला दर्ज किया और साथ ही साथ Protection of Children from Sexual Offences Act के तहत भी मामला दर्ज किया और साथ ही साथ उस बच्चे की शव को वो फिलहाल पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है, क्योंकि पूरी जो जानकारी होगी किस तरह से, क्योंकि सूत्रों के जो आधार पर हम तक खबर आ रही है, यही आ रही है कि उसका गला दबाकर उसकी जान ले ली गई। यानी 15 साल की बच्ची जिसे ये भी नहीं पता कि दुनियादारी है क्या और 9वीं पढ़ने वाली, क्या इतनी देर से जब उसके पेट में बच्चा पल रहा था, क्या माता पिता को जरा भी भनक नहीं लगी? क्या माता पिता अपने बच्चों पर ध्यान नहीं देते कि उसके फिजिक में, उसके उठने बैठने में क्या किसी तरह का बदलाव आ रहा है? अगर बदलाव आ भी रहा है तो हम बच्चे से पूछे कि आखिर क्या है। ये पूरी घटना जो बताना चाहेंगे आपको नागपुर की है। और जब वो उसकी माता घर पर पहुंचती है और घर पर पहुंचकर वो सारा वहां पर जो बच्ची की हालत देखती तो बच्ची को वो पूछती है, सच सच बताओ आखिर मामला क्या। बच्ची को विश्वास में लेती है। उसके बाद बच्ची से जब पूछा जाता तो फिर बच्ची अपने माँ को पूरी वो कहानी बताती है कि किस तरह से उसने उसके साथ एक व्यक्ति जो कि सोशल मीडिया यानी इंस्टाग्राम से उसकी मुलाकात होती है और उसके बाद वो अपने दोस्त के घर में उसे ले ले जाता है और कुछ कुछ नशीला यानी कि नशे की चीज़ पिलाने के लिए उसे फोर्सिबली करता है और उसके बाद उसे, उसके साथ दुष्कर्म करता है। उसी के साथ जब बच्चे को बच्चे की माँ, जब बच्ची की माँ घर पहुंची, उसने पूरी वारदात जानी तो बच्ची ने दिल खोल कर माँ को वो पूरी कहानी बताई और रो पड़ी। और साथ ही साथ उस नए न्यू बार्न बेबी को जो उसने एक डब्बे में डालकर रखा था, जब माँ ने उसे पूरी तरह से विश्वास में लिया, पूरी घटना क्रम उसे सुना, तो उसके बाद वो बच्चा जो कि उसने एक बच्चे को जो कि मारकर उसे एक डिब्बे में डाला था, वो भी फिलहाल बरामद कर लिया गया। आखिर हम समाज को किस ओर लेकर जा रहे हैं? एक बड़ी घटना जो नागपुर से आ रही है, ये सीख है कि माता पिताओं के लिए अपनी बच्चियों पर ध्यान रखिए। अगर कोई भी दोस्त या उनका परिजन जो भी उसके संपर्क में होता है, पर माता पिता का भी एक कर्तव्य होता है कि ये स्टोरीज लाने के लिए इसलिए हमारा ये मतलब मकसद रहता है कि माता पिता का ध्यान रहे अपने बच्चों पर। ये स्टोरी कोई हम इसलिए नहीं कहते कि आप हमें व्यूज़ दीजिए या टीआरपी के लिए, स्टोरी सीख होनी चाहिए और इस तरह की स्टोरी कहीं की भी हो, हमें आप तक लाना हमारी ड्यूटी है, ताकि माता पिता भी सतर्क हो जाए, हमारी बच्चियां भी सतर्क हो जाए, किसी के झांसे में ना आए। फेसबुक की बात करें, इंस्टाग्राम की बात करें या किसी और सोशल प्लेटफॉर्म की बात करें, तो इसी तरह से बच्चियों को वर्गलाया जाता है। कई बार फेक आईडीज के माध्यम से बच्चियों को वर्गलाकर उन्हें झांसे में लिया जाता है, उनके साथ गलत काम किया जाता है, जिसके चलते गलत काम करने वाला तो बाद में कानून के शिकंजे में आएगा, पर तब तक उस बच्ची का मानसिक किस तरह से प्रताड़ना का शिकार होना पड़ेगा, जो माइनर बच्ची है जिसे पता भी नहीं कि आखिर उसके साथ क्या हुआ। खुद सोचिए, अगर 9 महीने तक वो या जितने भी महीने तक वो बच्ची के पेट में बच्चा था और जब उसने YouTube देखा, जब उस बच्ची को कुछ समझ नहीं आया, क्या उसके माता पिता ने उसकी खबर नहीं ली कि आखिर किस तरह से कारण से बच्ची की फिजिक में या उसके चलने उठने में कोई अगर कोई फर्क आ रहा तो हम बच्ची से जांचें। ये स्टोरी लाने का आप तक मतलब यह है, चाहे नागपुर की हो चाहे कहीं भी है, तो हमारे देश की स्टोरी पर सवाल बड़ा ये है कि हमें भी अपनी बच्चियों पर सतर्क रहना, अपनी बच्चियों को लेकर इन चीज़ों पर ध्यान देना कि अगर बच्ची के शरीर में या किसी और तरह बिहेव में अगर कोई भी बदलाव आता तो हम बच्चों को दोस्तों की तरह उनसे बात करें, उनसे जानने का प्रयास करें कि आखिर इस बदलाव का कारण क्या है, एक दोस्त बनकर, ताकि बच्चे बाहर की जगह अपने माता पिता, अपने बहन भाइयों पर विश्वास करके जिस भी प्रताड़ना से वो गुजर रहे हो, वो कम से कम उनके साथ शेयर करें, ताकि आने वाले समय में एक बड़ी घटना क्या से बच सके। जिस तरह से बच्ची जो 15 साल की बच्ची थी, नागपुर की रहने वाली, जो कि 9वीं क्लास में कक्षा में पढ़ती थी, इंस्टाग्राम के माध्यम से एक व्यक्ति के साथ उसका मेल जोल होता है और उसके बाद वो व्यक्ति उसे अपने दोस्त के घर में लेके जाता है, जबरन उसे कोई ऐसी नशे वाली चीज पिलाता है जिसके चलते बच्ची के साथ वो दुष्कर्म करता है। उसके बाद बच्ची गर्भवती हो जाती है और खुद सोचिए उस बच्ची के आखिर सामने कोई भी उसके कोई भी यानी रास्ता नहीं दिख रहा, तो उसने YouTube खोला और YouTube के माध्यम से किस तरह से डिलीवरी की जाती है वो पूरे हथकंडे अपनाए और उसके बाद एक मेल फीमेल बेबी को जन्म दिया और उसके बाद उस बच्ची का, उस बेबी का गला घोंट कर उसकी जान ले ली। तो ये बच्ची जिसे खुद बच्ची थी, उसने किस तरह से ये सारी घटनाक्रम को अंजाम दिया। कहीं ना कहीं उस व्यक्ति को जिसने ये सारा यानी दुष्कर्म उस बच्ची के, मासूम बच्ची के साथ किया, उस पर फिलहाल पुलिस ने रेप का मामला दर्ज कर लिया है और जल्दी उम्मीद करते हैं उस आरोपी को धर दबोचेंगे। फिलहाल समाज के लिए ऐसी जानकारियां लानी बहुत ही जरूरी है। भले ही हम आगे, बहुत आगे चल चुके हैं, भले ही हम आगे निकलते जा रहे हैं, देश आगे निकल रहा है, लोगों की सोच आगे निकल रही है, पर आज भी हमारे समाज में इस तरह की मानसिकता रखने वाले, गंदी मानसिकता रखने वाले लोग आज भी हमारे आसपास होंगे। तो अपनी बच्चियों को एजुकेट कीजिए कि किसी पर भी आंख बंद कर कर भरोसा ना कीजिए, जिसके चलते आज अगर आप देखते हैं लिव इन रिलेशनशिप का एक ट्रेंड बन चुका है, जिसके चलते कई बच्चियों की जान चली जाती है। तो इसीलिए सतर्क रहिए, सुरक्षित रहिए। हमें अपनी बच्चियों के लिए एक अहम रोल अदा करना, खासकर माता पिता को और समाज के लोगों को मिलकर इन सारी चीजों पर ध्यान देना हो और काम करने की जरूरत, ताकि लोगों को अवगत हो, लोगों तक ये जानकारियां पहुंचे और वो सतर्क रहे। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।